दोस्तों, अपने दांतों को स्वस्थ रखना बहुत महत्वपूर्ण होता है, लेकिन हम अपनी दिनचर्या में अनजाने में बहुत सी ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसकी वजह से हमारे दांतों का स्वास्थ्य बिगड़ जाता है और फिर हमको बहुत सी दांतों से संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा अपने दांतों को लंबे समय तक स्वस्थ रखने के 10 अचूक उपायों के बारे में, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fit World Health Care में। दांतों को स्वस्थ रखने के लिए सबसे ज़रूरी होता है अच्छे से ब्रश करना। हम सभी रोजाना ब्रश करते हैं, लेकिन हम में से बहुत से लोग गलत तरीके से ब्रश करते हैं। ब्रश अच्छे से करें। ब्रश करते समय कुछ बातों का ध्यान रखें, जैसे ब्रश हमेशा धीरे-धीरे करें, 2 से 3 मिनट तक ब्रश करें, ना इससे ज़्यादा ना इससे कम। सोने से पहले ब्रश निश्चित रूप से करें। हर 3 महीने में अपना टूथब्रश बदलते रहें और सुबह उठने के तुरंत बाद ब्रश ना करें। पहले थोड़ा गुनगुना पानी या कोई लिक्विड लें, उसके थोड़ी देर बाद ब्रश करें तथा भोजन के तुरंत बाद ब्रश ना करें, भोजन के कम से कम आधे घंटे बाद ब्रश करें। इन सब छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है, इससे हमारे दांतों का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। ब्रश करने के लिए अल्ट्रा सॉफ्ट टूथब्रश का इस्तेमाल करें ताकि आपके दांत एवं मसूड़ों को कोई भी हानि ना पहुंचे और वह अच्छे से साफ हो सकें तथा हर्बल टूथपेस्ट का प्रयोग करें जो कि आज के समय में आपको आसानी से मिल जाएगा। जीभ को साफ करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना ज़रूरी दांतों को साफ करना है, इसलिए जीभ भी रोजाना साफ करें। जीभ हमेशा टंग क्लीनर से साफ करें। कॉपर का टंग क्लीनर मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। भोजन के बाद कुछ लोग टूथपिक का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से भी उनको बहुत सी दांतों से संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ता है तथा कभी-कभी मसूड़ों को भी हानि पहुंचती है। इसलिए भोजन के बाद टूथपिक का इस्तेमाल ना करें, इसकी जगह 15 से 20 सेकंड अच्छे से कुल्ला करें ताकि जितने भी फूड पार्टिकल्स आपके दांत में फंस गए हैं वह बाहर निकल जाएं और आपको टूथ कैविटी जैसी कोई भी समस्या का सामना ना करना पड़े। ऑयल पुलिंग हमारे मौखिक स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं में सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित करती है, इसलिए हफ्ते में 2 से 3 बार ऑयल पुलिंग निश्चित रूप से करें। ऑयल पुलिंग करने के लिए 1 चम्मच सरसों का तेल, नारियल का तेल या ऑलिव ऑयल लें और उसे 10 से 15 मिनट अपने मुंह में रखकर अच्छे से घुमाएं, फिर इसको थूक दें। नियमित रूप से ऐसा करने से लंबे समय तक हमें दांतों से संबंधित समस्याएं नहीं होती। ऑयल पुलिंग हम प्रतिदिन भी कर सकते हैं। अगर आपके दांतों में दर्द हो रहा है तो 1 चम्मच तिल के तेल में 4 से 5 बूंद लौंग का तेल मिलाकर उससे ऑयल पुलिंग करने से दांतों का दर्द ठीक हो जाता है। एक लौंग को जिस दांत में दर्द है उस पर चबाकर रखने से भी दांत का दर्द खत्म हो जाता है। गरारे करना मौखिक स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है, इसलिए आप गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक एवं थोड़ी हल्दी मिलाकर गरारे कर सकते हैं हफ्ते में दो से तीन बार। ऐसा करने से आप दांत दर्द एवं टूथ कैविटी जैसी कोई भी समस्या से बचे रहेंगे। और अगर आपके दांत में दर्द हो रहा है तो आप यह प्रक्रिया दिन में दो से तीन बार भी कर सकते हैं। ज़्यादातर दंत मंजन 100 प्रतिशत आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बने होते हैं, लेकिन आज के समय में हमें पेस्ट की आदत पड़ चुकी है और दंत मंजन की आदत पूर्ण रूप से छूट चुकी है, लेकिन ये हमारे दांतों के स्वास्थ्य के लिए बहुत असरकारी होता है। इसलिए हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार दंत मंजन का प्रयोग करें। यह दांतों एवं मसूड़ों के लिए काफी गुणकारी होता है। व्यायाम करके जैसे हम अपने शरीर को स्वस्थ रखते हैं, इसी तरह हमें दांतों का व्यायाम भी रोजाना करना चाहिए, जो कि है भोजन को अच्छे से चबा चबा कर खाना। ऐसा करने से आपके दांत एवं मसूड़े मजबूत रहते हैं तथा आपका भोजन भी अच्छे से पच जाता है। इसलिए भोजन हमेशा चबा चबा कर ही खाएं, लेकिन इस चीज का भी ध्यान रखें कि मिठाई एवं जंक फूड का सेवन कम से कम करें। डेंटल चेकअप हमको रेगुलर बेसिस पर हर छः महीने में कराना चाहिए ताकि हम भविष्य में होने वाली कोई भी दांतों एवं मसूड़ों से संबंधित समस्या को समय रहते नियंत्रित कर सकें। दोस्तों, अगर आप इन दस उपायों को अपने जीवन में अपनाएंगे तो लंबे समय तक आपके दांत स्वस्थ रहेंगे। यह सारे उपाय कोई बहुत मुश्किल नहीं है, बस हमको अपनी कुछ आदतें बदलनी है एवं कुछ अच्छी आदतों को अपनाना है ताकि हम लंबे समय तक अपने दांतों को स्वस्थ रख पाएं। इन उपायों के अलावा इस चीज का भी ध्यान रखें कि अगर आप दांतों से संबंधित समस्या से जूझ रहे हैं तो स्मोकिंग, चाय कॉफी का ज़्यादा सेवन, सॉफ्ट ड्रिंक का ज़्यादा सेवन, पेन पेंसिल चबाना एवं दांतों को बॉटल ओपनर की तरह इस्तेमाल करना हमारे मौखिक स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, इसलिए इनसे जितना हो सके उतना बचें। अगर आपको टूथ कैविटी हो गई है तो जल्द से जल्द डेंटिस्ट से संपर्क करें और आरसीटी यानी रूट कैनाल ट्रीटमेंट कराएं, जिससे दोबारा वहां पर कैविटी ना हो और आपको दांतों के दर्द से जल्द से जल्द छुटकारा मिल पाए और आपके दांत दोबारा से स्वस्थ हो जाएं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करें और ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोस देखने के लिए Fit World Health Care को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी आपको नई वीडियो से संबंधित जानकारियां मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।